नमस्कार दोस्तों, अभिवादन स्वीकार करें लोकेश त्रिपाठी की तरफ से और आइए अपनी ncert सीरीज की ओर चलते हैं। हम आज बात करेंगे बारहवीं की ncert की। बारहवीं की ncert में दो ncert है, एक को कहते हैं समष्टि अर्थशास्त्र, दूसरे को कहते हैं व्यष्टि अर्थशास्त्र। UPSC में समष्टि अर्थशास्त्र पढ़ा जाता है। व्यष्टि अर्थशास्त्र को वो सीए की तैयारी करने वाले लोग जो Economy में सिर्फ economics की ओर जाना चाहते हैं वो लोग पढ़ते हैं। यूपीएस, UPSC के सिलेबस से उसका कोई लेना देना नहीं है। तो यहाँ चर्चा होगी समष्टि अर्थशास्त्र की। और इस चर्चा की शुरुआत के पहले हम एक बात और बता दें, ग्यारहवीं के ncert हमने खत्म की और ग्यारहवीं के ncert में जो सबसे लास्ट चैप्टर है, भारत और उसके पड़ोसी देशों का तुलनात्मक अध्ययन, उसको हमने छोड़ दिया है। उसको आप लोग मत पढ़िएगा। वो इसलिए मत पढ़िएगा, उसकी दो वजह है। एक तो उसका Economy से कोई लेना देना नहीं है, और दूसरी बात यह है कि जब वो किताब लिखी गई थी तो चार पांच साल हो गए हैं, और जो उसने पाकिस्तान, बांग्लादेश, चाइना इत्यादि का जो आंकड़ा दिया है, डेटा दिया है, जिन रणनीतियों की बात की है, वो सारी की सारी पुरानी हो चुकी है। अगर उन आंकड़े, उन डेटा और उन रणनीतियों पर आज चर्चा भी कर लेंगे तो पूरा आपका कॉन्सेप्ट खराब हो जाएगा, पूरा का पूरा आईआर का कॉन्सेप्ट खराब हो जाएगा। क्योंकि ncert जिस वक्त लिखी गई है उस वक्त की रणनीतियां, उस वक्त के आंकड़े और पिछले चार पांच साल में बहुत कुछ बदल चुका है। तो Economy के नज़रिए से उस चैप्टर को नहीं पढ़ा जाता है, इसलिए हमने आपको नहीं पढ़ाया है। और साथ-साथ उस चैप्टर को पढ़ेंगे तो आप पुराने आंकड़ों को याद कर लेंगे या पुरानी रणनीतियों को समझ लेंगे जो अप्रासंगिक हो चुकी। इसलिए सीधे आइए Economy की बारहवीं की ncert में चलते हैं, जिसे समष्टि अर्थशास्त्र कहते हैं, और उसी का परिचय जो पहला चैप्टर है बारहवीं की ncert का, जिसे समस्त समष्टि अर्थशास्त्र का परिचय कहा जाता है, चैप्टर का ही नाम है। तो हम बात करेंगे समष्टि अर्थशास्त्र के परिचय की। तो चैप्टर नंबर वन, जिसका नाम ही है Introduction, आप लोग किताब में देखोगे तो उसका नाम ही रख दिया गया है Introduction. अब कहोगे नाम अगर Introduction रख दिया गया तो कुछ बात होगी, जी हाँ बात है। तो सबसे पहले इसमें समझना यह है कि आखिर समष्टि अर्थशास्त्र जिसे हम कहते हैं समष्टि अर्थशास्त्र, ये होता क्या है। अगर हम एक बात कहें कि जब अर्थशास्त्र बड़े मूलभूत प्रश्नों पर विचार करता है, बड़े मूलभूत प्रश्न, बड़े मूलभूत प्रश्न मतलब प्रश्न राज्य स्तर के होने चाहिए, प्रश्न समाज स्तर के होने चाहिए, प्रश्न राष्ट्रीय स्तर के होने चाहिए, प्रश्न वैश्विक स्तर के होने चाहिए।
यानी जब आर्थिक प्रश्न बड़े स्तर के हों तो समष्टि अर्थशास्त्र बन जाता है। यानी समष्टि अर्थशास्त्र में जिस अर्थव्यवस्था का अध्ययन करते हैं वह किसी व्यक्ति की अर्थव्यवस्था का अध्ययन नहीं करते हैं। हम छोटे-छोटे आर्थिक सिद्धांतों का अध्ययन नहीं करते हैं, हम उन आर्थिक सिद्धांतों का अध्ययन करते हैं जिनके प्रभाव व्यापक होंगे, जिनके परिणाम व्यापक होंगे। हम यहाँ राज्यों की अर्थव्यवस्था की बात करते हैं, देशों की अर्थव्यवस्था की बात करते हैं, हम यहाँ पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था की बात करते हैं। तो बड़े ले, बड़े लेवल के, बड़े स्तर के आर्थिक प्रश्न समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत आते हैं। यानी इस पूरी की पूरी बारहवीं की ncert की जो चर्चा रहेगी वह बड़े लेवल के आर्थिक प्रश्नों पर चर्चा, दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं पर चर्चा होगी, राष्ट्रीय स्तर की अर्थव्यवस्थाओं पर चर्चा होगी, तमाम आर्थिक निकायों पर चर्चा होगी। तो आइए समष्टि अर्थशास्त्र के परिचय की ओर आगे बढ़ते हैं। अर्थात समष्टि अर्थशास्त्र में ये सभी व्यापक प्रश्न समाहित हैं जिनका संबंध सभी नागरिकों से है, किसी एक दो नागरिक से नहीं, सभी नागरिक से। तो नागरिक किसके? नागरिक किसी देश के, और जब शेष देश मिल जाते हैं तो दुनिया बन जाती है। यानी जब आर्थिक प्रश्न बड़े स्तर के समूह से संबंधित हो, किसी देश से संबंधित हो, दुनिया से संबंधित हो, नागरिकों के समूह से संबंधित हो, तो वे समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत आ जाते हैं। अब कहोगे ये प्रश्न क्या होते हैं? तो ncert कहती है, कुछ प्रश्नों का उदाहरण देती है। जैसे प्रश्न ये है, क्या संपूर्ण रूप से कीमतें बढ़ेंगी या घटेंगी? यहां सिर्फ कीमतें बढ़ने और घटने की बात नहीं हो रही है, यहां बात हो रही है कि संपूर्ण रूप से कीमतें बढ़ेंगी या घटेंगी। याद रखना, कीमतें घटने बढ़ने और संपूर्ण रूप से कीमतें घटने बढ़ने में फर्क होता है। जब हम कहते हैं कीमतें बढ़ी या घटी हैं, यानी कुछ खास वस्तुओं और सेवाओं की कीमतें घटी या बढ़ी हैं। लेकिन जब हम कहते हैं कि संपूर्ण रूप से कीमतें घटी या बढ़ी हैं, तो मतलब सभी वस्तुओं और सेवाओं की कीमतें घटी या बढ़ी हैं, अर्थात या तो महंगाई बढ़ी है या महंगाई कम हुई है। और जब हम कहते हैं कि महंगाई बढ़ी है या महंगाई कम हुई है, तो हम किसी एक नागरिक के स्तर की बात नहीं करते हैं, हम राष्ट्रों की बात करते हैं, हम दुनिया की बात करते हैं। हमने कहा बड़े स्तर के प्रश्न, महंगाई के प्रश्न छोटे स्तर के प्रश्न नहीं होते हैं। किसी भारत जैसे देश की महंगाई जब बढ़ती है तो सैकड़ों करोड़ लोगों को प्रभावित कर देती है।
समझिएगा, यानी बड़े स्तर के प्रश्न। ठीक उसी प्रकार से जैसे हम सवाल करते हैं कि अर्थव्यवस्था के कुछ क्षेत्रों में रोजगार की दशा बेहतर है, अर्थात बुरी हालत में। जब बात रोजगार की होती है तो बड़े स्तर के रोजगार की बात होती है। रोजगार के प्रश्न किसी एक व्यक्ति के रोजगार के प्रश्न नहीं होते हैं, रोजगार के प्रश्न सभी नागरिकों के रोजगार के प्रश्न होते हैं, राष्ट्रों के प्रश्न होते हैं। अगर किसी देश में रोजगार की स्थितियां बेहतर है, इसका मतलब उस देश में जो युवा है, नौजवान है, उसको काम प्राप्त करने की स्थितियां बेहतर है, उस देश की आर्थिक तरक्की होगी। और अगर किसी देश में रोजगार की स्थितियां बुरी हालत में है तो इसका मतलब उस देश में संपूर्ण अर्थव्यवस्था गतिहीनता की शिकार हो गई है। उस देश का युवा शिक्षित प्रशिक्षित होकर के आएगा तो उसे काम नहीं मिलेगा। यह स्थितियों को बताता है, बड़े लेवल के स्तरों की बात करता है। कभी-कभी जब आप सवाल उठाते हैं कि अर्थव्यवस्था अच्छी है या बुरी है, हम कहते हैं ना दुनिया की अर्थव्यवस्था कोरोना के बाद बहुत खराब हो गई थी, हम कहते हैं ना कि दुनिया की अर्थव्यवस्था भी ठीक-ठाक चल रही है, तो क्या है? यह सभी नागरिकों से जुड़े प्रश्न, ये बड़े स्तर के प्रश्न हैं। यानी बात दुनिया के स्तर पर हो रही है, बात देशों के स्तर पर हो रही है। और जब बात दुनिया के स्तर पर हो, जब बात देशों के स्तर पर हो, तो समझ लीजिए समष्टि अर्थशास्त्र की बातें हो रही हैं। साथ साथ समष्टि अर्थशास्त्र में सिर्फ प्रश्न ही नहीं है, उन प्रश्नों का जवाब भी ढूंढा जाता है। यानी जब हम समष्टि अर्थशास्त्र की बात करते हैं तो सिर्फ बड़े स्तर की अर्थव्यवस्थाओं के सवाल ही नहीं खड़े करते हैं, उन सवालों के जवाब भी ढूंढने की कोशिश करते हैं। अर्थात समष्टि अर्थ अर्थशास्त्र में हम ये भी पढ़ते हैं कि अर्थव्यवस्था की जो दिशा और दशा है उसको ठीक करने के लिए, उसको सुधारने के लिए, उसको और बेहतर करने के लिए राज्य कौन-कौन से कदम उठाएंगे। यानी राज्यों द्वारा किए गए प्रयास भी समष्टि अर्थशास्त्र के तहत पढ़े जाते हैं। जैसे राज्य, या राज्य का संदर्भ देशों से है, राज्य, हर राज्य बजट बनाता है, अपना भारत भी बजट बनाता है, तो समष्टि अर्थशास्त्र की किताब में हम बजट भी पढ़ेंगे। क्यों पढ़ेंगे? क्योंकि बजट का संबंध देश से होता है, बजट का संबंध नागरिकों के बहुत बड़े वर्ग से होता है। बजट में ही हर देश अपने सामने खड़े आर्थिक प्रश्नों के जवाब ढूंढता है, अपने जनमानस को जवाब देता है। बजट के माध्यम से ही देश की गाड़ी को आगे बढ़ाता है। यानी कुल मिला जुला करके हम कह सकते हैं कि समष्टि अर्थशास्त्र में उन प्रश्नों को भी उठाएंगे कि राज्य अपनी अर्थव्यवस्था को ठीक करने के लिए या अर्थव्यवस्था जहां है वहां से कुछ दूर ले जाने के लिए कौन सा कदम उठाएंगे, अथवा लोगों की मांगों पर बात करेंगे जिससे अर्थव्यवस्था में सुधार हो। ठीक, जिससे अर्थव्यवस्था में सुधार हो। यानी जितनी भी आर्थिक नीतियां राज्य बनाता है वे सभी की सभी समष्टि अर्थव्यवस्था के अंतर्गत आती हैं। अगर हम अब तक उठाए गए प्रश्नों की बात करें तो ncert कह रही है कि ये ये ऐसे प्रश्न हैं, ये ऐसे प्रश्न हैं जो हमें देश की पूर्ण रूप से सुदृढ़ अर्थव्यवस्था के संबंध में विचार करने के लिए प्रेरित करते हैं। यानी समष्टि अर्थशास्त्र में जो भी प्रश्न उठाए जाते हैं वह प्रश्न हमें प्रेरित करते हैं कि हम राष्ट्रीय स्तर की अर्थव्यवस्थाओं पर विचार करें, हम देश की अर्थव्यवस्थाओं पर विचार करें। और पूरे के पूरे समष्टि अर्थशास्त्र में आप यही देखेंगे कि प्रश्नों पर जटिलताओं के विभिन्न स्तरों पर विचार किया जाता है। यानी राष्ट्र के स्तर के, समाज के स्तर के, दुनिया के स्तर के जितने आर्थिक प्रश्न होते हैं, जितने आर्थिक प्रश्नों की जितनी जटिलताएं होती हैं, संपूर्ण जटिलताओं के एक एक स्तरों पर विचार किया जाता है, उनका समाधान ढूंढा जाता है, उनका अध्ययन किया जाता है। और ये सब किसके तहत किया जाता है? समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत किया जाता है। ये तो हमने लाइन टू लाइन ncert पढ़ाई। अर्थात बात कुछ यूं निकल करके आई कि जब हम बात कहते हैं समष्टि अर्थशास्त्र की, समष्टि अर्थशास्त्र की, जब हम बात कहते हैं समष्टि अर्थशास्त्र की, तो हम सीधे कह दें कि जब हम बड़े स्तर की आर्थिक बातें करते हैं, जब हम राज्यों की अर्थव्यवस्था की बात करते हैं, राज्यों की या राज्यों से रा, जब हम राष्ट्रों की अर्थव्यवस्था की बात करते हैं, राष्ट्रों की अर्थव्यवस्था, जब हम राष्ट्रों की अर्थव्यवस्था की बात करते हैं, जब हम विश्व की अर्थव्यवस्था की बात करते हैं, तो यह किसमें शामिल होता है? यह समष्टि अर्थशास्त्र में शामिल होता है। यानी कोई भी ऐसी समस्या या कोई भी उस समस्या का समाधान जो राष्ट्र के स्तर से जुड़ा हुआ है, दुनिया के स्तर से जुड़ा हुआ है, वैश्विक स्तर से जुड़ा हुआ है, वह सब कुछ किसमें आ जाता है? वह सब कुछ आ जाता है समष्टि अर्थशास्त्र में। यानी हम कह सकते हैं कि समष्टि अर्थशास्त्र में संपूर्ण अर्थव्यवस्था की स्थितियों को संबोधित करने का प्रयास किया जाता है। संपूर्ण अर्थव्यवस्था की स्थितियों की बात की जाती है, अर्थव्यवस्था के किसी एक सेक्टर की बात नहीं की जाती है, पूरे की पूरी Economy को ठीक करने की बात की जाती है। आप कहोगे क्यों?
क्योंकि जैसे एक गाड़ी है ना, बहुत बड़ी गाड़ी है, उसके इंजन का कोई एक छोटा सा दस रुपए का वाल्व नहीं काम करता, पूरा गाड़ी नहीं चलेगी, उसको भी ठीक करोगे तभी गाड़ी चलेगी। ठीक वैसे ही देश की अर्थव्यवस्थाएं होती हैं। हम लोग बचपन में कहावत कहते थे कि नाव कितनी भी बड़ी हो, एक छोटा सा छेद हो जाए तो नाव डूब जाती है। राष्ट्रों की अर्थव्यवस्था में यही होता है। अर्थव्यवस्था यदि ठीक है तो उसका मतलब सब कुछ अर्थव्यवस्था में ठीक है, और अर्थव्यवस्था में अगर कुछ भी गलत है, कुछ भी खराब है, तो पूरी की पूरी अर्थव्यवस्था पर प्रभाव डालता है। यह जो बात हम कह रहे हैं, यह बात 1936 के बाद तय हुई। एक अर्थशास्त्री आए थे जॉन मैकेंजी कीन, कीन्स, अभी उनकी बात पढ़ाएंगे। यानी समष्टि अर्थव्यवस्था, यानी बात यह है कि समष्टि अर्थव्यवस्था में अर्थव्यवस्था की संपूर्ण स्थितियों को संबोधित किया जाता है। इसके मतलब क्या हुए? इसका मतलब यह निकला कि अगर हमको पूरी अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था में सब कुछ ठीक करना तो सब कुछ ठीक करना होगा। ऐसा नहीं होगा कि हमारा टैक्स सिस्टम खराब है तो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक हो जाएगा, और हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक है तो हमारे यहां रोजगार नहीं होगा। जी नहीं, इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक है तो रोजगार होगा। अर्थात यदि टैक्स सिस्टम ठीक है तो पैसा आएगा, इंफ्रा में लगाएंगे, इंफ्रा ठीक है तो रोजगार सृजन भी होगा, रोजगार सृजन ठीक है तो जीवन की दशाएं भी बेहतर होंगी, जीवन की दशाएं यदि बेहतर हो रही हैं तो इसका मतलब लोग अपने पर निवेश भी कर रहे हैं, अपने पर निवेश कर रहे हैं तो बेहतर मानव संसाधन प्राप्त हो रहे हैं, बेहतर मानव संसाधन प्राप्त हो रहे हैं तो देश आगे बढ़ रहा है, व्यापार हो रहा है, उद्योग हो रहा है, वाणिज्य हो रहा है, खेती हो रही है, किसानी हो रही है। यानी एक ठीक है तो सब कुछ ठीक हो रहा है। इसलिए समष्टि अर्थशास्त्र कहता है कि संपूर्ण अर्थव्यवस्था पर विचार कीजिए, संपूर्ण अर्थव्यवस्था को ठीक कीजिए, अर्थव्यवस्था के एक एक कोने में झांकिए, कोई भी लूज फॉल मत छोड़िए। यही है समष्टि अर्थशास्त्र। अर्थात जब जब आप समष्टि अर्थशास्त्र का अध्ययन करते हो तो आप यूं कहिए कि संपूर्ण अर्थव्यवस्था का अध्ययन करते हो। यह बात व्यक्ति के स्तर पर नहीं, समूह के स्तर पर होती है, समाज के स्तर पर होती है, राष्ट्र के स्तर पर होती है, विश्व के स्तर पर। हां, पहले ऐसा नहीं था, पहले ऐसा नहीं था। तो क्या था पहले? तो पहले एक धारणा थी एडम स्मिथ की, उस धारणा पर बात करेंगे, फिर आएंगे, लौटेंगे अपने इसी मूल सवाल पर कि आखिर पहले ऐसा नहीं था तो समष्टि अर्थशास्त्र आया कहां से। यानी हम कह सकते हैं कि समष्टि अर्थशास्त्र तो नई चीज है, समष्टि अर्थशास्त्र के पहले क्या था? तो समष्टि अर्थशास्त्र के पहले, थोड़ा आपको पीछे ले चलता हूं फिर इस पर आऊंगा। समष्टि अर्थशास्त्र के पहले एक बड़े विचारक हुए एडम स्मिथ, उनका एक सिद्धांत था। एडम स्मिथ जो आधुनिक अर्थशास्त्र के पितामह कहे जाते हैं, आधुनिक अर्थशास्त्र के जनक कहे जाते हैं, ठीक, उन्होंने एक सलाह दी थी। एडम स्मिथ ने कहा था, क्या सलाह दिया था समझना। एडम स्मिथ ने कहा था कि यह दुनिया एक बाजार है। मैं थोड़ा यहां ncert से बाहर भी निकलूंगा आपको समझाने के लिए। मेरी कोशिश रहती है मैं ना निकलूं, लेकिन जहां बहुत जरूरी है वहां निकलना पड़ेगा। एडम स्मिथ ने कहा था कि यह दुनिया एक बाजार है, पहली बात। और यही एडम स्मिथ साहब रुके नहीं, आगे उन्होंने कहा कि यह दुनिया एक बाजार तो है, यहां तक तो ठीक है, दुनिया का हर व्यक्ति उपभोक्ता या उत्पादक है, यानी दुनिया का हर व्यक्ति खरीदार है। बहुत पहले, मुझे उस फिल्म का नाम याद नहीं है, एक गाना मैंने कहीं सुना था, ये दुनिया है बाजार की पैसा बोलता है। कहीं सुना है मैंने, एक कौन गाया है क्या नहीं है, लेकिन मैंने कहीं सुना है ये दुनिया है बाजार की पैसा बोलता है। तो मैं बालक था तब सुना था, स्कूल कॉलेज में पढ़ता था आप लोगों की तरह, तो मैं इस गाने को समझ नहीं पाता था। जब बड़ा हुआ, दुनिया को उसके असली रंग में देखा, थोड़ी बहुत अर्थशास्त्र की किताबें भी पढ़ी, तो मुझे लगता है कि जिसने ये गीत लिखे थे वो सही लिखा था कि सच में ये दुनिया एक बाजार है। और एडम स्मिथ साहब इसको बहुत पहले कह रहे थे। एडम स्मिथ साहब कह रहे थे कि ये दुनिया एक बाजार है। आगे कह रहे हैं कि प्रत्येक बाजार में दो ही लोग होते हैं। ये ncert की लाइन है कि प्रत्येक बाजार में दो ही लोग होता है, क्रेता और विक्रेता। क्रेता मतलब खरीदने वाला, विक्रेता मतलब बेचने वाला। आप गौर से चौराहे पर निकलिएगा, अपने कस्बे में निकलिएगा, अपने बाजारों में निकलिएगा, तो या तो सारे तरफ कुछ न कुछ खरीदने वाले लोग हैं और दूसरी तरफ कुछ न कुछ बेचने वाले लोग हैं।
यही तो है। तो एडम स्मिथ साहब कह रहे हैं कि पूरी दुनिया बाजार है और प्रत्येक बाजार में दो ही लोग हैं, एक है क्रेता और दूसरा है विक्रेता, यानी खरीदार और बेचने वाले लोग। आगे एडम स्मिथ साहब बड़ी मजेदार बात कह रहे हैं। एडम स्मिथ साहब कह रहे हैं कि यदि प्रत्येक बाजार में, कह रहे हैं कि यदि प्रत्येक बाजार में जो ये दो पार्टी है, क्रेता और विक्रेता है, यदि ये दोनों अपने निजी हित को ही ध्यान में रखकर निर्णय लेंगे, यानी एडम स्मिथ साहब कह रहे हैं कि प्रत्येक बाजार में अगर ये खरीदार और बेचने वाला सिर्फ अपना प्रॉफिट देखे और किसी का नहीं, अगर कोई क्रेता है खरीदार है सिर्फ अपना लाभ देखे कि कितना कम पैसे में हम अच्छा अच्छा वस्तु खरीद ले, यही तो खरीदार का लाभ है। एडम स्मिथ साहब कह रहे हैं कि कुछ और करने की जरूरत नहीं है, कुछ और सोचने की जरूरत नहीं है, कुछ और समझने की जरूरत नहीं है। एडम स्मिथ साहब कह रहे हैं कि प्रत्येक बाजार में यदि खरीदार और विक्रेता सिर्फ अपने लाभ के लिए काम करे, और एडम स्मिथ साहब यह भी कह रहे हैं कि हर कोई या तो खरीदने वाला है या बेचने वाला है। एक ही क्षण में हम विक्रेता बन जाते हैं, दूसरे क्षण में खरीदार बन जाते हैं। गौर से देखोगे तो सच में यही है। एडम स्मिथ साहब कह रहे हैं कि प्रत्येक बाजार में यदि क्रेता और विक्रेता, खरीदार और बेचने वाले सिर्फ अपने हित के बारे में सोचें, क्रेता सोचे हमें अधिक से अधिक लाभ मिल जाए, विक्रेता सोचे हमें अधिक से अधिक लाभ मिल जाए। और एडम स्मिथ साहब कह रहे हैं कि यदि प्रत्येक बाजार में क्रेता और विक्रेता अपने निजी हित को ध्यान में रखकर ही निर्णय लेंगे तो अर्थशास्त्रियों को संपूर्ण देश के धन और कल्याण के बारे में अलग से विचार करने की आवश्यकता ही नहीं होगी। यही कह रहे हैं एडम स्मिथ साहब का कहना है कि जो ये अर्थशास्त्री बड़े-बड़े आर्थिक सिद्धांत देते रहते हैं, बड़ी-बड़ी बातें करते रहते हैं, बड़े-बड़े आर्थिक नीतियां बनाते रहते हैं, या देश की सरकारें बड़े-बड़े आर्थिक प्रश्नों पर विचार करती रहती हैं, एडम स्मिथ साहब कह रहे हैं इनकी कोई जरूरत नहीं है, सब अप्रासंगिक है। एडम स्मिथ साहब कह रहे हैं कि यदि ऐसे बाजार हैं हो जाएं स्थापित, हम एक ऐसी व्यवस्था बना लें जहां क्रेता और विक्रेता सिर्फ अपने लाभ के लिए सोचे, वे सोचे अपने लाभ के लिए, काम करें अपने लाभ के लिए, पूरे देश का अपने आप कल्याण हो जाएगा, सबके अपने आप कल्याण हो जाएगा। न सरकार को सोचना पड़ेगा, न अर्थशास्त्रियों को सोचना पड़ेगा, बस क्रेता और विक्रेता सिर्फ और सिर्फ अपने लाभ के लिए सोचें।
ये बात हजम नहीं हो रही होगी। इसी बात को एडम स्मिथ ने एक नाम दिया इनविजिबल हैंड। अब थोड़ा मैं ncert से बाहर निकल के समझा रहा हूं। इसी बात को अर्थ उन्होंने नाम दिया इनविजिबल हैंड। जो लोग मेरे विद्यार्थी क्लास में मुझसे पढ़े हैं उनको याद हो आ रहा होगा ये। इसको अदृश्य हाथ भी कहा जाता है, इनविजिबल हैंड या अदृश्य हाथ। मुझे याद है जब मैं पढ़ाता था इनविजिबल हैंड तो सब सोचते थे हमारा अपना अपना हाथ देखने लगते थे, लेकिन बाद में सब कहते थे उड़ उड़ के समझ में आ गया। तो देखो इनविजिबल हैंड, अभी ये एडम स्मिथ साहब की बात हम समझा। देखो हम कहते हैं ना कि हमारे पीछे मान लीजिए कोई आपका सपोर्ट कर रहा है अनजाने में, कोई आपका सहयोग कर रहा है अनजाने में, वो सहयोग करने के लिए सहयोग नहीं कर रहा है, अनजाने में कर रहा है। हम क्या कहेंगे कि किसी का इनविजिबल हैंड हमारे पीछे है, किसी का अदृश्य हमारे हाथ हमारे पीछे है। ज्योतिषी लोग बता देते हैं किसी भी व्यक्ति को कि गरीबों को भोजन कराओ, ये तो मैं ऐसे मुहावरा बता रहा हूं, गरीबों को भोजन कराओ, कुछ दान दो, तुम्हारे अच्छे दिन आएंगे। तो लोग क्या करते हैं, गरीबों को भोजन कराने लगते हैं, दान देने लगते हैं, कुछ लोगों का पेट भर रहा है। <coughs> गौर से देखो तो वो इसलिए नहीं भोजन करा रहे हैं किसी का पेट भरे, वो इसलिए भोजन करा रहे हैं कि उनके अच्छे दिन आएंगे। मोटे तौर पर यही है इनविजिबल हैंड। लेकिन ये तो हमने आपको ऐसे एग्जाम्पल समझाया। एडम स्मिथ ने जिस इनविजिबल हैंड की बात की वो क्या कहा, उन्होंने कहा कि बाजार में क्रेता और विक्रेता सिर्फ अपने लाभ के लिए काम करें, अपने आप पूरे देश दुनिया का कल्याण हो जाएगा, सरकारों को सोचना ही नहीं पड़ेगा, अर्थशास्त्रियों को सोचना ही नहीं पड़ेगा। एडम स्मिथ साहब कहते हैं, अगर उनकी बात को कुछ यूं समझाया, मान लीजिए एडम स्मिथ साहब कहते हैं कि यह कोई उत्पादक है, सपोज that example ले लेते हैं, मान लीजिए यह एप्पल है, एप्पल मोबाइल बनाने वाला है, और चलिए यह सैमसंग का मोबाइल बनाने वाला है। क्योंकि आप मोबाइल वाली जनरेशन हो ना, तो मोबाइल के एग्जाम्पल से अच्छी तरह समझोगे। अब एडम स्मिथ के साहब साहब के सामान्य तो मोबाइल थी नहीं, उन्होंने कहा कि यह कोई एक फर्म है उत्पादन की, या कोई एक कंपनी है, और मार्केट में कोई और दूसरी कंपनी, ठीक। यह कंपनी किस चीज के लिए काम करेगी? यह भी सिर्फ और सिर्फ अपने प्रॉफिट के लिए काम करेगी। यह भी क्या चाहती है? प्रॉफिट। यह भी क्या चाहती है? प्रॉफिट। याद रखना, चाहते सिर्फ दोनों अपना अपना प्रॉफिट है। यानी यह विक्रेता है, यह भी क्या चाहता है? प्रॉफिट। यह भी चाहता है प्रॉफिट। अब प्रॉफिट बनाने के लिए यह एप्पल कंपनी भी क्या करेगी? न्यू टेक्नोलॉजी लाएगी, हाँ, और इसके लिए रिसर्च एंड डेवलपमेंट करेगी। सोचेगी नया नया फीचर लाएंगे तो लोग फोन खरीदेंगे। साथ साथ चाहे, चाहेगी कि सस्ता हो, इसके लिए बड़े स्तर पर उत्पादन करेगी, बड़े स्तर पर उत्पादन, ठीक करेगी ना। यह भी क्या करेगा, ये वाला सैमसंग भी कहेगा कि इसको भी प्रॉफिट चाहिए, तो यह भी क्या करेगा, यह भी न्यू टेक्नोलॉजी लाएगा, यह भी न्यू टेक्नोलॉजी लाएगा, यह भी न्यू टेक्नोलॉजी लाएगा, यह भी बड़े स्तर पर उत्पादन करेगा। समझना गौर से। अब यह भी न्यू टेक्नोलॉजी ला रहा है, यह भी न्यू टेक्नोलॉजी ला रहा है, यह भी बड़े स्तर पर उत्पादन कर रहा है, यह भी बड़े स्तर पर उत्पादन कर रहा है। दोनों में आपसी प्रतिस्पर्धा होगी, दोनों को प्रॉफिट चाहिए। इन दोनों की आपसी प्रतिस्पर्धा में बेहतर प्रोडक्ट मार्केट में आएगा, तो जो यहां खरीदार खड़ा है, जो यहां, जो यहां खरीदार खड़ा है, ये जो मान लीजिए यह आप गए हो मोबाइल फोन खरीदने, यह जो खरीदार ख-, खड़ा है इसको पैसा लेकर के जाएगा तो मार्केट में इसके पास ढेर सारे ऑप्शन है, बेहतर ऑप्शन है। तो इस खरीदार को जो पैसा पेमेंट करेगा बेहतर वस्तुएं मिलेंगी, बेहतर वस्तुएं मिलेंगी। तो जिसकी वस्तु बेहतर होगी उसका प्रॉफिट हो जाएगा, विक्रेता को भी प्रॉफिट हो जाएगा। यानी यह भी उसी की खरीदेगा जिसकी बेहतर रहेगी, और इसीलिए तो ये लोग बेहतर का कंपटीशन करेंगे।
यानी अभी अपने प्रॉफिट के लिए काम कर रहे हैं और ये भी खरीदारी करने अपने प्रॉफिट के लिए जा रहा है। लेकिन जब न्यू टेक्नोलॉजी लाएंगे ये लोग, तो दोनों लोग रिसर्च एंड डेवलपमेंट करेंगे, करेंगे कि नहीं करेंगे? दोनों लोग ढेर सारे लोगों को काम पर रखेंगे। इससे क्या हुआ? इससे समाज को अंततः उस पूरे के पूरे समाज में, उस पूरे के पूरे देश में, उस पूरे के पूरे अर्थव्यवस्था में न्यू टेक्नोलॉजी को बढ़ावा मिलेगा, न्यू टेक्नोलॉजी को बढ़ावा मिलेगा, न्यू इन्वेंशन को बढ़ावा मिलेगा, इनोवेशन को बढ़ावा मिलेगा, नवाचारों को बढ़ावा मिलेगा। लोग सोचेंगे कि इन कंपनियों में हम बेहतर नौकरी पाने के लिए, बेहतर काम पाने के लिए लोग क्या करेंगे? लोग अपने आप को ज्यादा स्किल करेंगे, ज्यादा स्किल करेंगे तभी तो काम मिलेगा। तो हमारा सामना एक ऐसे समाज से होगा, यानी जिस समाज में बेहतर बेहतर टेक्नोलॉजी आ गई, बेहतर इनोवेशन आ गया, बेहतर स्किल वाले लोग आ गए। अब इन बेहतर स्किल वाले लोगों को काम मिलेगा, और जब काम मिलेगा तो इन लोगों को क्या मिलेगा? इन लोगों को मिलेगा पैसा, पैसा। और जब इन लोगों को मिलेगा पैसा तो ये लोग अपने परिवार के एजुकेशन पर काम करेंगे, अपने बच्चों को बेहतर स्वास्थ्य शिक्षा देंगे, अपने बच्चों को, अपने पूरे परिवार को बेहतर हेल्थ देंगे। ठीक, इनकी लाइफ क्वालिटी की डिमांड बढ़ जाएगी, लाइफ क्वालिटी की डिमांड बढ़ जाएगी, यानी बेहतर गुणवत्ता की वस्तुएं अपनी चाहिए। ये लोग ढेर सारी गाड़ियां खरीदेंगे, गाड़ियां खरीदेंगे, टूरिज्म करेंगे, पर्यटन करेंगे, ठीक, टूरिज्म करेंगे, पर्यटन करेंगे, घर बनाएंगे, इनकी सिनेमा हॉल की डिमांड बढ़ेगी, इनके ढेर सारे कपड़े की डिमांड बढ़ेगी, अर्थात पूरे के पूरे मार्केट में ढेर सारी डिमांड क्रिएट होगी। और जब ढेर सारी डिमांड क्रिएट होगी, प्रक्रिया वही चलेगी, ढेर सारा उत्पादन होगा, ढेर सारा उत्पादन होगा, फिर वही हर चीज का, कपड़े बनाने वाली कंपनियों में प्रतिस्पर्धा हो जाएगी, जूते वालों में प्रतिस्पर्धा हो जाएगी, टेलीविजन वालों में प्रतिस्पर्धा हो जाएगी, ऑटोमोबाइल वालों में बड़ी प्रतिस्पर्धा हो जाएगी। हर क्षेत्र में नई नई टेक्नोलॉजी, नए इनोवेशन, नए स्किल वाले लोग आएंगे, ढेर सारे लोगों को काम मिलेगा, तो ढेर सारे लोगों के पास पैसा पहुंचेगा, तो ढेर सारे लोग एजुकेशन पर खर्च करेंगे, हेल्थ पर खर्च करेंगे, क्वालिटी ऑफ लाइफ पर खर्च करेंगे। आप देख लीजिए दुनिया के जितने धनी देश हैं वहीं पर बेहतर टेक्नोलॉजी है, न्यू इनोवेशन है, न्यू स्किल है, वहीं पर सबसे बेहतर एजुकेशन, वहीं पर सबसे बेहतर हेल्थ है, वहीं पर सबसे बेहतर लाइफ क्वालिटी है। यूरोप अमेरिका देख लीजिए।
ये सब कहां से आया? क्योंकि इन मूल में क्या है? मूल में है कि ये जो कंपनियों वाले लोग अपने प्रॉफिट के लिए काम कर रहे हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि अर्थव्यवस्था में जो उत्पादन करने वाले लोग हैं, जो उत्पादन करने वाले लोग हैं, जो क्रेता लोग हैं, सॉरी विक्रेता लोग हैं, जो उत, इसको विक्रेता ही लिख देते हैं, जो विक्रेता है, जो विक्रेता है उसने काम किया किसके लिए? अपने स्वयं के लाभ के लिए। ठीक, देखिए गौर से देखिए, या किसके लिए लाभ कर काम कर रहा? सिर्फ अपने प्रॉफिट के लिए, अपने प्रॉफिट के लिए काम कर रहा। लेकिन इसने काम किया भले ही अपने लाभ के लिए, काम किया अपने लाभ के लिए कि बेहतर और सस्ते सामान बनाएंगे तो हमारे सामान बिकेंगे। ठीक, समझना, यानी जितने भी उत्पादन से जुड़े लोग हैं, जितने भी बेचने वाले लोग हैं, अगर हम विक्रेता की बात करें, भाई कोई भी फैक्ट्री वाला क्या है? विक्रेता ही तो है। यानी जितने भी विक्रेता थे सबने काम किया अपने लाभ के लिए, लेकिन अंततः पूरे के पूरे समाज को लाभ मिला, पूरे के पूरे देश को लाभ मिला, पूरी की पूरी दुनिया को लाभ। और समाज, देश, दुनिया को क्या लाभ मिला? न्यू टेक्नोलॉजी मिली, न्यू टेक्नोलॉजी मिली, बेहतर स्किल्ड वाले लोग मिले, ठीक, न्यू इन्वेंशन इनोवेशन मिला, नवाचार मिले, लोगों के पास, लोगों को रोजगार मिला, लोगों के पास पैसा आया तो लोगों ने एजुकेशन पर काम किया। एक ऐसा समाज बन के आया, एक ऐसा राष्ट्र बना जिसमें एजुकेशन खूब था। लोगों ने हेल्थ पर काम शुरू किया, लोगों ने अपने एजुकेशन पर काम किया, लोगों ने अपने हेल्थ पर काम किया, लोगों ने बेहतर गुणवत्ता के जीवन को चाहा, ठीक। और अंततः हमें एक ऐसा समाज मिला, एक ऐसी दुनिया मिली जिसमें लोगों के पास बेहतर जीवन की गुणवत्ता थी, लोगों के पास स्वास्थ्य सुविधाएं थी, लोगों के पास शिक्षा था, रोजगार था, नई तकनीकी थी, खोजें थी, आविष्कार थी। यह सब प्रोडक्ट है। यह क्यों आया? क्योंकि इसने अपने प्रॉफिट के लिए काम किया। अर्थात काम इसने अपने प्रॉफिट के लिए किया, लेकिन अंततः हम नई टेक्नोलॉजी, नई स्किल, न्यू इनोवेशन, रोजगार की स्थितियां, शिक्षा, स्वास्थ्य, पीने का पानी, जीवन की बेहतर गुणवत्ता, ढेर सारी चीजें पा गए, एक सभ्य और आधुनिक दुनिया पा गए। यह जो विक्रेता था यह एक सभ्य और आधुनिक दुनिया नहीं बनाना चाहता था, यह तो सिर्फ अपना लाभ चाहता था। लेकिन लाभ के चलते एक ऐसी एक समाज, देश और दुनिया बन गई, न चाहते हुए भी बन गई। इसी को कहा गया है इनविजिबल हैंड। इनविजिबल हैंड, अदृश्य हाथ। अर्थव्यवस्था में ढेर सारे इनविजिबल हैंड काम करते हैं। अर्थव्यवस्था में कोई परोपकार के लिए काम नहीं करता है, अर्थव्यवस्थाएं में मानवता के लिए काम नहीं होते। परोपकार और मानवता के लिए राष्ट्र काम करते हैं, सरकारें काम करती है। हर प्राइवेट सेक्टर सिर्फ अपने लाभ के लिए काम करता है। लेकिन एडम स्मिथ कह रहे हैं कि हमें बस एक ऐसा बाजार बना देना है, एक ऐसी व्यवस्थाएं बना देनी है जहां हर कोई अपने लाभ के लिए काम करे, अंततः सबका लाभ हो जाएगा, अंततः सबका लाभ हो जाएगा। अर्थशास्त्रियों को नहीं सोचना पड़ेगा कि हम न्यू टेक्नोलॉजी कैसे लाएं, न्यू इन्वेंशन कैसे लाएं, शिक्षा स्वास्थ्य को कैसे बढ़ाए दें, लोगों तक जीवन की बेहतर गुणवत्ता कैसे पहुंचाएं। अर्थशास्त्रियों को नहीं सोचना पड़ेगा, सरकारों को नहीं सोचना पड़ेगा। बस क्रेता अपने लाभ के लिए बाजार में करे, विक्रेता अपने लाभ के लिए बाजार में करे, किसी को कुछ सोचना नहीं पड़ेगा। और यही पूंजीवादी व्यवस्था की रीढ़ है। जब आप पूंजीवाद पढ़ेंगे तो पूंजीवाद की विशेषताएं पढ़ेंगे, और पूंजीवाद की विशेषताओं में जो पहली विशेषता आती है वह इनविजिबल हैंड ही होता है, अदृश्य हाथ ही होता है। इस वीडियो को जब वो लोग देखेंगे जो मुझसे क्लास में पढ़ लिए हैं, उनको मैंने घंटों में विस्तार से इनविजिबल हैंड पढ़ाया है। ये वीडियो सुनते वक्त यदि इनविजिबल हैंड याद आ जाए क्लास का, तो मुझे कमेंट करके बताना कि गुरुजी याद आ गया इनविजिबल हैंड, ठीक ना। तो एडम स्मिथ कहते हैं क्रेता और विक्रेता सिर्फ मिलके काम करें। एडम स्मिथ कहते हैं कि क्रेता और विक्रेता सिर्फ मिलकर के काम करें, अपने लाभ के लिए काम करें, बस सारा काम यही कर लेंगे, ठीक। न सरकार को सोचना पड़ेगा, न अर्थशास्त्रियों को सोचना पड़ेगा। यह बात काफी हद तक सही भी है, सच भी है, आज भी है। हाँ, यह सही है कि यह बात कालक्रम में यह महसूस किया गया, ठीक, तमाम अर्थशास्त्रियों ने बहुत समय बाद महसूस किया, अन्वेषण किया कि यह बात सत्य तो है लेकिन पूर्ण सत्य नहीं है, अतः इसके आगे की ओर भी सोचना होगा, इसके आगे पर भी विचार करना होगा। और अर्थशास्त्रियों ने जब इससे आगे की सोचा, इससे आगे की ओर विचार किया तो समष्टि अर्थशास्त्र का उद्भव हुआ। कब कैसे आगे की ओर सोचा उसको अभी बताते हैं। अगर हम <coughs> थोड़ी सी ncert ने एडम स्मिथ के बारे में बताया है तो थोड़ा परिचय बता देते हैं। एडम स्मिथ को आधुनिक अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है। ये स्कॉटलैंड के निवासी थे, ग्लासगो विश्वविद्यालय में प्रोफेसर थे। उन्हें दार्शनिक शास्त्र में प्रशिक्षण प्राप्त हुआ था। पढ़ाई तो शुरू में उन्होंने फिलॉसफी की, की थी। ठीक, उनकी एक पुस्तक है, इसका नाम जरूर याद रखना, एक दो बार पूछा भी गया है एग्जाम, विभिन्न एग्जामों में, मुझे नहीं लगता कोई ऐसा एग्जाम नहीं होगा जिसमें इस पुस्तक का नाम न पूछा गया। पुस्तक है an inquiry into the nature and cause of the wealth of nation. इसी को शॉर्ट फॉर्म में द वेल्थ ऑफ नेशंस कहते हैं, द वेल्थ ऑफ नेशंस कहते हैं। इसी किताब में धन के विज्ञान का सिद्धांत दिया गया। तो वेल्थ ऑफ नेशन इनकी किताब है, आप लोग नाम वेल्थ ऑफ नेशन ही सुनते होंगे, पूरा नाम ये है an inquiry into the nature and cause of the wealth of nation. ठीक, आधुनिक अर्थशास्त्र, आधुनिक पूंजीवाद की प्रस्तावना इसी किताब में दी। इन्होंने कहा, लिखा, इन्होंने लिखा एक किताब के अनुच्छेद में लिखा, इन्होंने लिखा कि जो कसाई होता है या जो किड़वक होता है या जो नानबाई होता है, इन्होंने इन तीनों का नाम क्यों लिखा? दरअसल ये ब्रिटेन के थे, वहां भोजन में जो मिलता है, कसाई क्या सप्लाई करेगा? मीट, मांस सप्लाई करेगा। किड़वक क्या सप्लाई करेगा? फर्मेंट ब्रेड सप्लाई करेगा। नानबाई क्या सप्लाई करेगा? रोटियां सप्लाई करेगा। ब्रिटेन के लोग मांस ही बहुत खाते हैं, यानी वहां के भोजन के जो सप्लायर हैं उनमें कौन है? कसाई है, किड़वक है, नानबाई है। तो जैसे हमारे यहां कहा जाता है ना कि किसान देवता है, अन्नदाता है, सच भी है। तो उनके यहां कहा जाता है था कि ये कसाई है, किड़वक है, नानबाई, ये देवता है, अन्नदाता है, ये हमें भोजन देते हैं। एडम स्मिथ ने कहा कि एक बात जान लो, जो ये कसाई है, किड़वक है, नानबाई है, यह परोपकारिता की भावना से हमें भोजन नहीं देता है। ठीक, हमें परोपकारिता की भावना से भोजन नहीं देता है। यानी हमें यह उम्मीद नहीं करनी चाहिए, हमें भोजन की उम्मीद इससे इसलिए नहीं करनी चाहिए कि बड़ा परोपकारी है या कोई परोपकार और उपकार नहीं करता है। एडम स्मिथ ने कहा कि यह स्वार्थ की पूर्ति के लिए ऐसा करते हैं।
तो एडम स्मिथ ने कहा अगर हम ऐसी व्यवस्थाएं बनाएं कि बस ये अपने स्वार्थ की पूर्ति के लिए काम करे, अपने स्वार्थ की पूर्ति के लिए काम करे, अपने स्वार्थ की पूर्ति के लिए काम करे, कसाई अपना प्रॉफिट देखे, किड़वक अपना प्रॉफिट देखे, नानबाई अपना प्रॉफिट देखे, इसको अपना प्रॉफिट होगा, बेहतर मीट मिलेंगे लोगों को, बेहतर ब्रेड मिलेंगे, बेहतर रोटियां मिलेंगी। इसलिए मैं बार बार कहता हूं कि भारत में भी हमारे कृषि में जो समस्याएं हैं उसकी मूल जड़ क्या है कि हम किसानों की मूलभूत समस्याओं का विचार नहीं करते हैं। किसान जब आक्रोश में होते हैं तो हम उनके सामने हाथ जोड़ करके खड़े हो जाते हैं कि आप तो हमारे परमात्मा हो, सच भी है वे हैं, लेकिन इसी ट्रैप में किसान फंस जाता है। होना क्या चाहिए? हमें खेती को व्यवसाय बना देना चाहिए। हमें एक ऐसा तंत्र तैयार करना चाहिए कि किसान सिर्फ प्रॉफिट के लिए काम करे, सिर्फ उसका प्रॉफिट हो। देखिएगा उसको प्रॉफिट मिल जाएगा ना, खेती जिस दिन लाभकारी हो जाएगी ना, यह देश सचमुच का विश्वगुरु बन जाएगा। तमाम ढोल नगाड़े बजा बजा करके जो हम चिल्लाते हैं ना कि हम विश्वगुरु हैं, विश्वगुरु हैं, विश्वगुरु हैं, कहने से कोई विश्वगुरु नहीं बनता है। विश्वगुरु बनना होगा तो किसान के हाथ मजबूत करने हो, क्योंकि यदि किसान के हाथ कमजोर पड़े तो तपस्वियों का तब भी बेकार चला जाता है। मुल्क को दो लोग मिलकर के बनाते हैं, किसान और तपस्वी। मेरा यहां तपस्वियों से तात्पर्य उन समस्त लोगों से है जो अपना काम ईमानदारी से कर रहे हैं। कोई लड़का ईमानदारी से पढ़ रहा है युवा, वो भी तपस्वी है। कोई बेहतर स्किल ले रहा है वो भी तपस्वी है। कोई डॉक्टर इंजीनियर का काम कर रहा है वो भी तपस्वी है। कोई भेड़ बकरी का पालन कर रहा है वो भी तपस्वी है। कोई बहुत मेहनत शिद्दत ईमानदारी से किसी चौक चौराहे पर खड़े होकर के किसी के जूते बेच रहा है, जूतों में पॉलिश लगा रहा है, वो भी तपस्वी है। कोई कपड़ा प्रेस कर रहा है, कोई सब्जी बेच रहा है, कोई चाय बना रहा है, वो भी तपस्वी है। कोई इसरो की लैब में बैठ करके चंद्रयान थ्री भेज रहा है, वो भी तपस्वी। वो हर कोई जो अपना काम निष्ठा, समर्पण और ईमानदारी से करता है, वो हर कोई तपस्वी है। तो कहा जाता है कि यदि किसान के हाथ कमजोर पड़े तो तपस्वियों का तब भी बेकार चला जाएगा। और किसान के हाथ कैसे मजबूत होंगे? खेती को प्रॉफिट का सौ काम बनाकर कर दीजिए। इसी बात को एडम स्मिथ कह रहे हैं कि ये जो कसाई, नानबाई, कीड़बक हमें भोजन देते हैं, परोपकारिता की भावना से नहीं देते हैं, या अपने प्रॉफिट के लिए देते हैं। तो आगे ये भी एडम स्मिथ कह रहे हैं, यानी हम चाहते हैं कि हमें बेहतर रोटियां मिलती रहे, बेहतर ब्रेड मिलते रहे, बेहतर मीट मिलते रहे, तो ऐसी व्यवस्थाएं बनानी होगी कि बाजार में ये हमेशा प्रॉफिट में रहे।
एडम स्मिथ कह रहे हैं कि हर कोई सिर्फ अपने प्रॉफिट के लिए काम करे, तो व्यक्ति भले ही अपने प्रॉफिट के लिए काम करता है, वह पूरी व्यवस्था को आगे बढ़ाने के लिए इनविजिबल हैंड का भी काम करने लगता है। पूरी की पूरी व्यवस्था को आगे बढ़ाने के लिए इनविजिबल हैंड का भी काम करने लगता है। यानी यह विक्रेता सिर्फ और सिर्फ अपना लाभ देखेगा। दुनिया का हर उत्पादक, हर व्यापारी, हर काम करने वाला सिर्फ अपने लिए काम करे, लेकिन जब वह अपने लाभ के लिए काम करता है तो अंततः लाभ पूरे समाज को मिलता है, पूरे देश को मिलता है, पूरी दुनिया को मिल जाती है। इसी को इनविजिबल हैंड कहते हैं। और यही एडम स्मिथ के सिद्धांत की मूल बात है कि बाजार में खड़ा हुआ हर व्यक्ति अपने प्रॉफिट के लिए काम करे। ठीक, तो अर्थशास्त्रियों को बाजारों के विषय में सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सरकारों को सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी। कुछ हद तक ये बात कुछ दिनों तक ठीक सही भी मानी गई। इसी सिद्धांत में एडम स्मिथ एक बात और भी कहते हैं कि लोग अपनी जरूरतों की बात करते हैं, मानवता की नहीं। एडम स्मिथ कहते हैं लोगों की जरूरत पर फोकस हो जाओ, मानवता अपने आप मिल जाएगी। <coughs> यानी कुल मिला जुला करके एडम स्मिथ के नजरिए से जब दुनिया को देखेंगे तो यही कहेंगे कि ये दुनिया है बाजार, कि पैसा बोलता है। एडम स्मिथ दुनिया को बाजार से ज्यादा कुछ समझते नहीं थे और पैसे से बड़ी कोई वस्तु नहीं मानते। कुछ हद तक सच भी। लेकिन बात यही नहीं रुकी। काफी दिनों तक यह माना जाने लगा कि एडम स्मिथ सही है, लेकिन वक्त ऐसा भी आया कि कहा गया नहीं, एडम स्मिथ पूर्णतः सत्य नहीं है। सरकारों को, राष्ट्रों को अपने देश की संपूर्ण अर्थव्यवस्थाओं पर नजर रखनी होगी, उनके लिए नीतियां बनानी होगी, सिर्फ बाजारों के भरोसे अर्थव्यवस्थाओं को नहीं छोड़ सकते। क्योंकि एडम स्मिथ कहते थे बाजार को ठीक करो, अर्थव्यवस्था के संबंध में नीति बनाने के लिए जरूर है, बाजार को ठीक करो, बाजार को फ्री कर दो, बाजार सब कुछ कर लेगा। एडम स्मिथ कहते थे लेस is fair. Adam Smith कहते थे लेस is fair, फ्रांसीसी भाषा का शब्द है, अर्थात नो हस्तक्षेप। एडम स्मिथ कहते थे लेस is fair.
फ्रांसीसी भाषा का शब्द है। इसी को जब हम अंग्रेजी में कहते हैं तो लीव एलोन, यानी फ्रांसीसी में जो लेसेस फेयर है उसका अंग्रेजी में मतलब होता है लीव अलोन, अर्थात अकेला छोड़ दो। तो किसको अकेला छोड़ दो? एडम स्मिथ कह रहे हैं बाजार को अकेला छोड़ दो, बाजार खुद निर्णय ले लेगा, तुम्हें सोचने की जरूरत नहीं है। सरकारों से कह रहे हैं तुम्हें सोचने की जरूरत नहीं है। काफी हद तक ये सही माना गया। बाद में लगा कि नहीं, सरकारों को पूरे देश की अर्थव्यवस्थाओं पर विचार करना होगा। और जब बात उठी कि नहीं सरकारों को, राज्यों को पूरे देश की अर्थव्यवस्थाओं पर बात करना होगा, तो यहीं से समष्टि अर्थशास्त्र का उद्भव हो गया। यानी हम कह सकते हैं कि समष्टि अर्थशास्त्र का उद्भव एडम स्मिथ के बाद हुआ। तो आइए आपको समझाते हैं कि समष्टि अर्थशास्त्र की विशेषताएं क्या हैं और फिर बताते हैं इसका उद्भव हुआ। तो समष्टि अर्थशास्त्र की विशेषताओं को हम दो प्रश्नों के माध्यम से समझेंगे। ncert दो सवाल खड़े करती है और वहीं से समष्टि अर्थशास्त्र की विशेषताएं बताती है। तो समष्टि अर्थशास्त्र की दो सामान्य विशेषताएं हैं। पहला, पहली विशेषता, और हमने कहा विशेषताओं को तो सवालों के माध्यम से समझेंगे। तो पहली विशेषता को समझाने के लिए ncert ने सवाल उठाया है। सवाल यह उठाया है कि समष्टि अर्थशास्त्र में निर्णयकर्ता अथवा आर्थिक भूमिका अदा करने वाले कौन होते हैं। याद रखिएगा, यहीं से विशेषता निकल जाएगी। सवाल है, समष्टि अर्थशास्त्र में आर्थिक भूमिका निभाने वाले कौन होते हैं, निर्णय कौन लेते हैं, आर्थिक निर्णय किसके हाथ में हो। अब जरा गौर से सोचिए, हमने कहा कि समष्टि अर्थशास्त्र में हम देशों की अर्थव्यवस्थाओं का अध्ययन, तो जब भी देश की अर्थव्यवस्था की बात करेंगे, दुनिया की अर्थव्यवस्था की बात करेंगे, तो कुछ संस्थान आएंगे जो आर्थिक निर्णय लेते हैं। आएंगे कि नहीं आएंगे? हम कहेंगे कि समष्टि अर्थशास्त्र में जो संस्थान होते हैं, जो इंस्टीट्यूशन होते हैं, वो आर्थिक निर्णय करते हैं। अगर हम उदाहरणों से समझें तो हम कह सकते हैं कि समष्टि अर्थशास्त्रीय नीतियों का जो अनुपालन करवाने वाले लोग होते हैं, जो निर्णय वाले लोग होते हैं, उनमें सीधे राज्य होता है, यानी सीधे सरकारें होती हैं, अथवा सरकार के ही तहत कई वैधानिक निकाय होते हैं, कई संस्थान होते हैं।
यही लोग समष्टि अर्थशास्त्र में निर्णय लेते हैं। यानी या तो जिस जिस राष्ट्र की अर्थव्यवस्था की बात हो रही है वो राष्ट्र ले ले, सरकारी बजट लेकर के आती है, वो क्या है? आर्थिक निर्णय है। या हर सरकार, हर देश का संविधान कई वैधानिक निकायों की स्थापना करता है, वे वैधानिक निकाय निर्णय करता हो। जैसे अगर भारत के संदर्भ में देखा जाए तो भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड, ये कुछ संस्थाओं के उदाहरण हैं जो विभिन्न प्रकार के आर्थिक निर्णय लेते हैं। या भारत के सम्मान संविधान में कई संस्थाओं को परिभाषित किया गया, जैसे वित्त आयोग जो आर्थिक निर्णय लेता है। अगर हम दुनिया के स्तर पर बात करें, ncert दुनियावी स्तर के उदाहरण नहीं देती है तो हम कह सकते हैं विश्व बैंक, आईएमएफ, डब्ल्यूटीओ। अर्थात बात यह निकल करके आई कि समष्टि अर्थशास्त्र की पहली विशेषता यह है कि समष्टि अर्थशास्त्र में निर्णय लेने वाले जो लोग होते हैं वह कोई व्यक्ति नहीं बल्कि संस्थान होता है। समझना, यही ncert कह रही है और इसीलिए हम पढ़ा रहे हैं। दरअसल ncert की बातें बड़ी जटिल होती हैं। जटिल इसलिए होती हैं कि ncert ने गागर में सागर भरने का प्रयास किया है, कम शब्दों में अधिक बात कह डाली है। अब इसी पैराग्राफ को जब आप किताब से पढ़ते तो नहीं समझ पाते। उसका ऐसा नहीं है कि किताब ठीक नहीं, किताब बहुत बढ़िया, लेकिन जब भी आप गागर में सागर भरते हो ना तो बहुत सारी चीजें संकुचित कर देते। इसीलिए ncert हम पढ़ा रहे हैं, यहां कुछ और नहीं कर रहे हैं, उन्हीं संकुचित चीजों का विस्तार कर रहे हैं, उलझे हुए धागों को खोल रहे हैं। तो समष्टि अर्थशास्त्र की जिन दो विशेषताओं की, जिन दो सामान्य विशेषताओं की बात की जाती है, ncert कर रही है, उसमें पहली विशेषता क्या निकल करके आई? पहली विशेषता ये निकल करके आई कि समष्टि अर्थशास्त्र में आर्थिक निर्णय संस्थानों के हाथ में हो। ये या तो स्वयं सरकार हो सकती है, यानी राज्य हो सकता है, या राज्य के तहत तमाम वैधानिक निकाय हो सकते हैं जो आर्थिक निर्णय लेते हैं। समष्टि अर्थशास्त्र की पहली विशेषता ये हो गई। समष्ट, अब कहा जाता है कि ये जो निकाय होते हैं जो निर्णय लेते हैं, इस निर्णय में इन्हें एक से अधिक सार्वजनिक लक्ष्यों का अनुपालन करना होता है। यानी जो निर्णय लेते हैं वह किसी एक व्यक्ति के हित में निर्णय नहीं लेते हैं, कोई व्यक्तिगत आर्थिक एजेंटों के लक्ष्य नहीं होते हैं। किसी एक व्यक्ति को लाभ पहुंचाने के लिए समष्टि अर्थशास्त्र में निर्णय नहीं लिए जाते।
संस्थानों के जो भी निर्णय होते हैं, जो भी नीतियां होती हैं समष्टि अर्थशास्त्र में, उसका लक्ष्य किसी एक व्यक्ति का लाभ या हानि नहीं होता है, बल्कि समष्टि अर्थशास्त्र में जितने भी निर्णय लिए जाते हैं सबका <coughs> लक्ष्य होता है कल्याण को अधिकतम करना, प्रॉफिट नहीं, वेलफेयर। और किसके कल्याण को अधिकतम करना? लोगों के कल्याण को अधिकतम करना, समूह के कल्याण को अधिकतम करना, समाज के कल्याण को अधिकतम। यानी हम कह सकते हैं यहां समष्टि अर्थशास्त्र एडम स्मिथ से आगे बढ़ रहा है। यानी हम कह सकते हैं कि जो समष्टि अर्थशास्त्र है, समष्टि अर्थशास्त्र के एजेंट मूल रूप से व्यक्तिगत निर्णयकर्ताओं से अलग होते हैं, क्योंकि अर्थव्यवस्था में व्यक्तिगत निर्णय का मतलब होता है एक व्यक्ति के लाभ की बात करना, एक व्यक्ति के प्रॉफिट की। समष्टि हर अर्थशास्त्र व्यक्तियों की नहीं, समुदायों की बात करता है, प्रॉफिट नहीं, वेलफेयर की बात। यानी इसको अगर हम वन लाइनर में देखें तो समष्टि अर्थशास्त्र की जो पहली विशेषता, जिसे हमने प्रथम विशेषता कहा है, दो विशेषताएं हैं। जो पहली विशेषता है, पहली विशेषता का निष्कर्ष ये निकला कि जो निर्णय होते हैं, आर्थिक निर्णय होते हैं, वो कौन लेते हैं? तो आर्थिक निर्णय हमेशा संस्थान लेते हैं। ये संस्थान स्वयं सरकार ही हो सकती है, राज्य ही हो सकता है, या सरकार हो सकती है, या इस राज्य और सरकार के तहत काम करने वाले विभिन्न प्रकार के वैधानिक निकाय हो सकते हैं, जिन्हें या तो संसद द्वारा बनाया गया है या संविधान द्वारा बनाया गया। साथ ही साथ जितने भी ये निर्णय लिए जाते हैं उनका जो लक्ष्य होता है वह लक्ष्य समुदाय का अधिकतम कल्याण करना होता है। समुदाय का अधिकतम कल्याण करना होता है। क्या होता है? समुदाय का अधिकतम कल्याण करना होता है, कल्याण करना होता है। समष्टि अर्थशास्त्र मानता है कि आर्थिक नीतियों का अंतिम उद्देश्य वेलफेयर होना चाहिए, किसी व्यक्ति का लाभ और हानि नहीं होना चाहिए। समष्टि अर्थशास्त्र यह कहता है कि आर्थिक नीतियां ऐसी होनी चाहिए जो हर आंख का आंसू पोंछे। गौर से सुनिए, समष्टि अर्थशास्त्र कहता है कि आर्थिक नीतियां ऐसी होनी चाहिए जो हर आंख का आंसू पोंछे।
अर्थात अधिकतम से अधिकतम लोगों का अधिकतम कल्याण सुनिश्चित करें। इसी को हमारे उपनिषद दर्शन में कहा गया, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया। सभी लोग सुखी हो, सभी लोग सुखी। इसी को हमारे दर्शन में कहा गया, सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय। सोचो आज ये लोग बातें कर रहे हैं, हम कितने आगे थे। जो हमारे प्राचीन भारत का आर्थिक दर्शन है, जब आप कौटिल्य के अर्थशास्त्र को पढ़ेंगे, है तो राजनीति की किताब, लेकिन आर्थिकी के बारे में बहुत लिखा है। जब आप अथर्ववेद पढ़ेंगे तो अथर्ववेद में लिखा गया है, राजा के कर्तव्य बताए गए हैं। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में राजा का कर्तव्य बताया गया है और राजा के कर्तव्य में कहा गया है कि राज्य को ऐसी आर्थिक नीतियों का पालन करना चाहिए जिससे सर्वजन हिताय होता हो, सर्वजन सुखाय होता हो, अर्थात सभी लोगों का हित होता हो, सभी लोगों का सुख होता हो, अर्थात सबकी आंख के आंसू पोंछ लिए। इसी बात को आज की अर्थतंत्र कह रहा है। गौर से देखो तो जो बात अथर्ववेद कहा था उसी को आज का अर्थतंत्र कह रहा है, आज की समष्टि अर्थव्यवस्था कह रही है कि जो निर्णय लिया जाएगा, जो संस्थानों द्वारा निर्णय लिए जाएंगे, उस निर्णय का लक्ष्य समुदाय का अधिकतम कल्याण करना हो। समझिए आ गई भाई विशेषता ना भाई। अब हम अगर दूसरी विशेषता की बात करें तो दूसरी विशेषता भी पहली से जुड़ी हुई ही है। यूं कहिए कि दूसरी को भी हमने पहले में ही समझा दिया। दूसरी विशेषता में को भी सवालों के माध्यम से समझाया गया है। दूसरी विशेषता को समझाने के लिए भी समष्टि अर्थशास्त्र के ncert एक सवाल खड़ा करती है। सवाल है कि समष्टि अर्थशास्त्र के निर्णयकर्ता क्या करने का प्रयास करते हैं। तो करते क्या है? याद रखना, समष्टि अर्थशास्त्र का उद्देश्य लाभ नहीं कल्याण है। इसका जवाब ncert करती है कि वे जो भी करने का प्रयास करते हैं उनको इस प्रयास में आर्थिक उद्देश्यों के बाहर जाना पड़ता है। वही तो बात आ गई। यानी समष्टि अर्थशास्त्र में जब भी किसी नीतियों का परिचालन किया जाता है, जब भी नीतियों को लागू किया जाता है, तो सिर्फ उद्देश्य लाभ और हानि नहीं रखता है, बल्कि संसाधनों का, आर्थिक संसाधनों का इस तरह परिनियोजन किया जाता है। परिनियोजन मतलब प्रबंधन किया जाता है, या यूं कहिए उनके प्रबंधन करने का निर्णय लेना पड़ता है कि समस्त आर्थिक क्रियाओं का लक्ष्य व्यक्ति के निजी हित के लिए न होकर के संपूर्ण देश और उसकी जनता के कल्याण के लिए किया जाता है। यानी समष्टि अर्थशास्त्र में जो भी काम किए जाते हैं किसके लिए किए जाते हैं? वही जो हमने बात की, सर्वजन हिताय के लिए, सर्वजन सुखाय के लिए, अधिकतम लोगों के अधिकतम सुख के लिए, अधिकतम लोगों के अधिकतम कल्याण के लिए, यही तो किया जाता है। ठीक। और यानी बात निकल करके अगर हम समष्टि अर्थशास्त्र की दोनों विशेषताओं की बात करें, अगर हम समष्टि अर्थशास्त्र की अर्थशास्त्र की दोनों विशेषताओं की बात करें, दोनों विशेषताओं की बात करें, तो दोनों विशेषताओं को एक एक लाइन में कह सकते हैं। पहली विशेषता यह होती है कि निर्णयकर्ता कौन होगा, तो निर्णयकर्ता हमेशा संस्थान होगा। ठीक। और दूसरी विशेषता क्या निकली कि निर्णय का लक्ष्य क्या होगा, निर्णय का लक्ष्य क्या होगा, निर्णय का लक्ष्य क्या होगा, तो निर्णय का लक्ष्य होगा कल्याण, वेलफेयर, अधिकतम सुख, अधिकतम लोगों का सुख, क्योंकि समष्टि अर्थशास्त्र बात ही करता है व्यापक हितों की, यहां संकुचित हितों की बात नहीं की जाती है। बात समाज की होगी, बात समूह की होगी, बात देश की होगी, तो बात सबकी होगी। समष्टि अर्थशास्त्र कहता है कि विकास का वही मॉडल सर्वाइवल मॉडल हो सकता है जो सबके हित की बात करे, सबके सुख की बात करे, सबके लाभ की बात करे, सबके कल्याण की बात करे। ये रही समष्टि अर्थशास्त्र की विशेषता। अब समष्टि अर्थशास्त्र का उद्भव कहां से हुआ, इसको हम समझाते हैं। इस पर आने से पहले आपकी किताब में ncert में एक बॉक्स बना है जिसमें बताया गया कि आर्थिक निर्णयकर्ता होते कौन है, आर्थिक एजेंट होते कौन है, क्योंकि बार बार निर्णयकर्ता शब्द आ रहा है तो उसको भी हम थोड़ा बता देते हैं।
तो जब Economy में या समष्टि अर्थशास्त्र में हम आर्थिक एजेंट की बात करते हैं, आर्थिक निर्णयकर्ता की बात करते हैं, तो कहा जाता है कि यहाँ आर्थिक एजेंट, आर्थिक निर्णयकर्ता या आर्थिक इकाई से हमारा जो तात्पर्य है उन व्यक्तियों या उन संस्थाओं से है जो आर्थिक निर्णय लेते हैं। जो भी आर्थिक निर्णय लेते हैं, चाहे व्यक्ति हो या संस्थान हो, वे आर्थिक एजेंट कहलाते हैं। वे उपभोक्ता भी हो सकते हैं जो यह निर्णय लेते हैं कि क्या और कितना उपभोग करना है। आप बाजार में पैसा लेकर के जाइए तो आप ही निर्णय लेते हैं कि कितना खरीदें, क्या खरीदें, ना खरीदें। तो जब आप यह निर्णय ले रहे हैं तो आप क्या हो गए, आप आर्थिक एजेंट हो गए। साथ साथ वे वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादक भी हो सकते हैं, यानी व्यापारी भी हो सकते हैं। व्यापारी, उद्योगपति, उत्पादनकर्ता, कोई भी वही तो निर्णय लेता है कि कितना उत्पादन करना है और क्या उत्पादन करना है, तो वो भी आर्थिक एजेंट हो सकता है। साथ साथ कोई सरकार, कोई निगम, कोई बैंक जैसी संस्थाएं भी आर्थिक एजेंट हो सकती हैं जो विभिन्न प्रकार के आर्थिक निर्णय लेते हैं, जैसे कितना खर्च करना है, ठीक, साख पर यानी कर्ज पर कितना ब्याज देना है, कितना ब्याज लेना है, सब बात। कुल मिला जुला करके आर्थिक प्रश्नों पर निर्णय लेने वाले ये चाहे व्यक्ति हो चाहे संस्थान हो, वे आर्थिक एजेंट कहलाते हैं। यह एक ग्राफ बॉक्स था जो हमको समझाना था। अब हमने लौटते अपने मूल सवाल पर। हमने शुरू में कहा था जब हम एडम स्मिथ पढ़ा रहे थे, एडम स्मिथ के बाद समष्टि अर्थशास्त्र का उद्भव हुआ, क्योंकि एडम स्मिथ तो इसी बात पर टिके रहे कि आर्थिक निर्णय लेने के लिए सरकारों के होने की कोई जरूरत नहीं है, अर्थशास्त्रियों को माथा पच्ची की जरूरत नहीं है। एक ऐसा बाजार बनाइए जहां सब लोग अपने लाभ के लिए काम करें, अधिकतम लोगों का लाभ अपने आप हो जाएगा। इस बात को बहुत दिनों तक माना भी जाता रहा। एडम स्मिथ ने कहा था लेसेस फेयर, अर्थात लीव अलोन, मतलब हमें अकेला छोड़ दो। किसको अकेला छोड़ दो? बाजार को अकेला छोड़ दो, यानी सरकारें कोई निर्णय न ले, बाजार खुद निर्णय लेगा। बहुत दिनों तक ये होता रहा, यानी जब तक ये होता रहा तब तक समष्टि अर्थशास्त्र का निर्णय उद्भव नहीं हुआ। समष्टि अर्थशास्त्र का तो उद्भव तब होगा जब सरकारें सामने आएंगी, जब संस्थाएं सामने आएंगी और वे आर्थिक निर्णय लेंगे। जब तक बाजार फ्री रहेगा समष्टि अर्थशास्त्र का उद्भव नहीं हो सकता। तो क्यों हुआ समष्टि अर्थशास्त्र का उद्भव? हुआ क्या कि जो समष्टि अर्थशास्त्र का उद्भव हुआ, एक ब्रिटिश अर्थशास्त्री थे जॉन मेनार्ड कीन्स। इस जॉन मेनार्ड कीन्स की एक पुस्तक है the general theory of employment interest and money. 1936 में यह पुस्तक प्रकाशित हुई थी और इसी पुस्तक से माना जाता है, इसी पुस्तक के प्रकाशन से माना जाता है कि समष्टि अर्थशास्त्र का उद्भव हुआ।
ठीक, अब कहोगे क्यों हो गया? इसके पीछे है उन्नीस सौ उनतीस की महान मंदी, महामंदी। उन्नीस सौ उनतीस की जो मंदी आई यूरोप और अमेरिका में उन्नीस सौ चौंतीस तक जो चली थी, उसी मंदी ने प्रेरित कर दिया जॉन मेनार्ड कीन्स को आर्थिक सिद्धांत देने को, और अपनी इस पुस्तक में उन्होंने ढेर सारे आर्थिक सिद्धांत दिए जहां से अर्थव्यवस्था का, समष्टि अर्थशास्त्र का उद्भव हुआ। अगर हम जॉन मेनार्ड कीन्स के थोड़े पहले की बात करें तो दो तीन सौ सालों तक तो एडम स्मिथ का पूंजीवाद ही चल रहा था, आज भी चल रहा है। लेकिन दुनिया में माना जाता था कि सरकारें आर्थिक निर्णय नहीं लेंगी, प्राइवेट सेक्टर को फ्री कर देंगी, बाजार अपने निर्णय लेंगे, व्यापारी अपने निर्णय लेंगे, सरकारें सिर्फ व्यापारियों का सहयोग करेंगी। माना जाता था कि इंडिविजुअल हैंड काम करेगा, सबके कल्याण होंगे, सबका विकास। साथ साथ इसी के पैरेलल एक और विचारधारा चल रही थी पूरी दुनिया में, एडम स्मिथ के ही पैरेलल, जिसे क्लासिकी परंपरा कहते हैं, और वह विचारधारा मानती थी, यानी कुल मिला जुला करके कीन्स से पहले का जो अर्थशास्त्र था उस पर इस विचारधारा या इस चिंतन का बहुत ज्यादा प्रबल प्रभाव था कि सारे श्रमिक जो काम करने के इच्छुक हैं उन्हें काम मिलेगा। यानी कीन्स के पहले पूरी दुनिया में माना जाता था कि जो भी काम करने के इच्छुक लोग हैं उन्हें काम मिलेगा। सभी चिंतक कहते थे कि काम उन्हें ही नहीं मिलता है जो काम के इच्छुक नहीं है। पूरी दुनिया के चिंतक कहते थे कि हमारी अर्थव्यवस्थाएं पूरी देश दुनिया की ऐसी चल रही है, जो काम का इच्छुक होगा वो काम करेगा, काम मिलेगा। साथ साथ ये भी मानना था कि सारे कारखाने अपनी पूर्ण उत्पादन क्षमता के साथ कार्य करते रहेंगे। लोग कहते थे कि बस कारखानों में मशीनरी ठीक रखो, उसकी सप्लाई सिस्टम ठीक रखो, कारखाने चलते रहेंगे। अर्थात क्लासिक व्यवस्था कहती थी, और यह भी एडम स्मिथ की व्यवस्था का ही परिणाम था, एडम स्मिथ के सिद्धांत का ही परिणाम था। एडम स्मिथ कहता था बाजार को फ्री करो ना, सब लोग अपने लाभ के लिए काम करेंगे। जब सब लोग अपने लाभ के लिए काम करेंगे तो बाजार में ढेर सारी डिमांड होगी, डिमांड होगी तो सप्लाई होगी, सप्लाई होगी तो सभी श्रम के इच्छुक लोगों को काम मिलेगा, कारखाने उत्पादन करते रहेंगे। यानी क्लासिकी परंपरा को जो पोषण प्राप्त होता है वो एडम स्मिथ के सिद्धांत से ही होता है। कुल मिला जुला करके उन्नीस सौ उनतीस की मंदी से पहले दुनिया ये मानती थी, दुनिया के चिंतक ये मानते थे, जिन्हें क्लासिकी परंपरा के चिंतक कहा जाता था, कि जो काम चाहेगा काम मिलेगा, क्योंकि कारखाने चलते रहेंगे, उत्पादन होता रहेगा, दुनिया आर्थिक तरक्की करती रहेगी। ये है जॉन मेनार्ड कीन्स। ठीक, इनके पहले तो मानना था कि काम होता रहेगा, आर्थिक तरक्की होती रहेगी, दुनिया में उत्पादन बढ़ता रहेगा, सभी मजदूरों को काम मिलेगा, सभी कारखानों में उत्पादन होगा। लेकिन हुआ कुछ यूं, हुआ यूं 1929 की महामंदी आई और ये चरम रूप से 1934 तक चली। 1929 की महामंदी के बाद कई वर्षों तक देखा गया कि यूरोप और उत्तरी अमेरिका के देशों में निर्गत और रोजगार के स्तरों में भारी गिरावट आई। निर्गत मतलब उत्पादन, कंपनियों द्वारा जो उत्पादन होता है उसके निर्गत कहते हैं। देखा गया कि कंपनियों के उत्पादन में भी गिरावट आई और रोजगार में भी गिरावट आई। इसका मतलब क्लासिकी सिद्धांत फेल कर गया। क्लासिकी सिद्धांत क्या कहता था कि जो काम मांगेगा, काम के योग्य होगा, इच्छुक होगा, काम मिलेगा, यानी सबको रोजगार मिलेगा। लेकिन उन्नीस सौ उनतीस के बाद की मंदी क्या दिखा रही है कि काम के योग्य लोगों को, काम के इच्छुक लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा है। इसका मतलब क्लासिकी सिद्धांत फेल कर गया। साथ साथ क्लासिकी सिद्धांत क्या कहता था कि सारे कारखाने चलते रहेंगे, अपनी अपनी क्षमता के अनुसार उत्पादन करते रहेंगे। लेकिन उन्नीस सौ उनतीस की मंदी में देखा गया कि अरे कारखानों में बिजली तेल सब है, मशीनें ठीक हैं, कारखाने ठप पड़े हैं क्योंकि मांग नहीं है उन वस्तुओं की, तो कारखानों के उत्पादन पर भी प्रभाव पड़ेगा। यानी उन्नीस सौ उनतीस की मंदी ने अर्थशास्त्र के उस क्लासिकी विचारधारा को, जिसमें माना जाता था कि अर्थव्यवस्था में हमेशा इस बात की गुंजाइश रहेगी कि आर्थिक रूप से सक्षम और योग्य व्यक्ति को काम मिलेगा, फैक्ट्रियां चलती रहेंगी, मंदी ने इस बात को झूठा साबित कर दिया। और यह प्रभाव सिर्फ अमेरिका, उत्तरी अमेरिका और यूरोप पर ही नहीं रहा, बल्कि यह प्रभाव दुनिया के अन्य देशों पर भी पड़ा। देखा यह गया कि बाजार में वस्तुओं की मांग कम थी और कई कारखाने बेकार पड़े थे, श्रमिकों को काम से निकाल दिया गया। इस मंदी की अवधि के दौरान संयुक्त राज्य अमेरिका में समस्त निर्गत में, अर्थात अमेरिका के समस्त उत्पादन में 33% की गिरावट आई। यानी क्लासिकी विचारधारा फेल हो गई। और जब क्लासिकी विचारधारा फेल हो गई तो इस घटना ने, मंदी ने अर्थशास्त्रियों को नए तरीके से अर्थव्यवस्था के प्रकार के संबंध में सोचने को प्रेरित कर दिया, अर्थशास्त्रियों को प्रेरित कर दिया।
स्वाभाविक सी भी बात है, सच भी है कि किसी भी अर्थव्यवस्था में या जिस अर्थव्यवस्था में बेरोजगारी लंबी अवधि तक विद्यमान होगी, वहां एक सिद्धांत की प्रस्तुति और उसकी व्याख्या की आवश्यकता होगी। किसी भी अर्थव्यवस्था में अगर बेरोजगारी लंबे समय तक विद्यमान होगी तो इस बात की पर्याप्त वजह हो जाएगी कि नए सिद्धांत प्रस्तुत किया जाए, नए सिद्धांत की व्याख्या की जाए, क्योंकि पुराने सिद्धांत फेल हो गए हैं, इसीलिए तो मंदी है, इसीलिए तो बेरोजगारी है। विक्टर ह्यूगो कहा करता था कि जिस विचार के धरातल पर उतरने का वक्त आ गया है ना, उसे दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। वही बात कुछ यहां अलग तरीके से कही जा रही है कि यदि किसी अर्थव्यवस्था में लंबे समय तक बेरोजगारी रहेगी तो जाहिर सी बात है एक नए सिद्धांत की प्रस्तुति और उसकी व्याख्या की जरूरत उत्पन्न हो जाएगी। कुल मिला जुला करके यही हुआ, कुल मिला जुला करके यही हुआ। उन्नीस सौ उनतीस से उन्नीस सौ चौंतीस के दौर में लंबे समय तक बेरोजगारी रही, लंबे समय तक उत्पादन कम रहा। ऐसे में क्लासिकी विचारधारा पर सवाल उठने लगे और एक नई विचारधारा, नए सिद्धांत की प्रस्तुति के लिए एक उर्वर जमीन तैयार हो गई। और इसी उर्वर जमीन पर कीन्स सामने आते हैं और कीन्स ने एक प्रयास किया नई विचारधारा को देने का। कीन्स ने अपनी पुस्तक में एक प्रयास किया, साबित किया और अपने पूर्व चिंतकों, क्लासिकी परंपरा के पूर्व चिंतकों के विपरीत उनका दृष्टिकोण यह था कि जो अर्थव्यवस्था की कार्य प्रणाली है तथा अर्थव्यवस्था के जो विभिन्न क्षेत्र है, ये एक दूसरे पर परस्पर निर्भर है, एक दूसरे पर परस्पर निर्भर है। कीन्स ने कहा कि अर्थव्यवस्था में कुछ भी स्वतंत्र नहीं है, हर चीज एक दूसरे से जुड़ी हुई है। और जब हर चीजें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं तो सरकारों को, संस्थानों को सामने आना होगा, राज्यों को सामने आना होगा, राष्ट्रों को सामने आना होगा, दुनिया को सामने आना होगा। ऐसे संस्थान बनाने होंगे जो व्यापक स्तर पर आर्थिक निर्णय लें, जो व्यापक स्तर पर आर्थिक निर्णय लें। और जब व्यापक स्तर पर आर्थिक निर्णय लेने की बात आएगी, जब संस्थानों द्वारा निर्णय लेने की बात आएगी, जब सरकारों द्वारा निर्णय लेने की बात आएगी, जब दुनिया के स्तर पर निर्णय लेने की बात आएगी, तो समष्टि अर्थशास्त्र जैसे विषय का अपने आप उद्भव हो जाए। क्योंकि समष्टि अर्थशास्त्र यह कहता है कि हम जब भी बात करेंगे, दुनिया की बात करेंगे, देश की बात करेंगे। इसलिए देखना 1936 के बाद ब्रेटन वुड्स में सम्मेलन होता है, आईएमएफ बनता है, वर्ल्ड बैंक बनता है। ये क्या है? पूरी वैश्विक स्तर के पर संस्थान है जो आर्थिक निर्णय लेंगे। हर देश की सरकारें अपने अपने यहां आर्थिक निर्णय पर ज्यादा फोकस करती है, आर्थिक नीतियों पर ज्यादा फोकस करने लगती है पूरी दुनिया में। 1936 के पहले पूरी दुनिया की सरकारें फोकस करती थी कानून व्यवस्था, शांति और सुरक्षा पर। सरकारों का कहना था कि हम लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करेंगे, हम देशों की सुरक्षा मेंटेन करेंगे, शांति मेंटेन करेंगे, हम न्याय देने का काम करेंगे, हम युद्ध इत्यादि लड़ेंगे, सब करते रहेंगे। पूरे की पूरी दुनिया में जो आर्थिक मुद्दे थे वो व्यापारियों के लिए छोड़ दिए गए थे, वो उद्योगपतियों के लिए छोड़ दिए गए। पूरी दुनिया की सरकारें, चाहे ब्रिटेन की हो चाहे फ्रांस की हो, सबकी सरकारें ये कहती थी कि बाजार को लेसेस फेयर अर्थात लीव एलोन, यानी छोड़ दो, बाजार में क्रेता विक्रेता खुद निर्णय ले लेंगे। राज्यों का काम है, सरकारों का काम है कानून व्यवस्था बनाए रखें, इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम करें, सड़क बनाए, बांध बनाए, बिजली बनाए, यानी वे काम करें जो बाजार को सपोर्ट करना है, नागरिकों की सुरक्षा करे, राष्ट्र की सुरक्षा करे, विज्ञान और प्रौद्योगिकी पर रिसर्च करवाए, आर्थिक निर्णय व्यापारियों पर छोड़ दे। लेकिन कीन्स की पुस्तक ने कहा कि नहीं, सभी निर्णयों के पीछे आर्थिक निर्णय होते हैं। सभी सिस्टम तभी काम करते हैं जब इकोनॉमिक सिस्टम बेहतर रहता है। आपका डिफेंस सिस्टम तभी काम करेगा जब आपकी अर्थव्यवस्था रहेगी। आपकी सेनाएं मजबूत तभी होंगे जब आपकी अर्थव्यवस्था मजबूत होंगी। आपके यहाँ कानून व्यवस्था, समाज में शांति तभी होगी जब गरीब और अमीर के बीच की खाई कम होगी, लोगों के पेट तक रोटी पहुंचेगी, क्योंकि आदमी भूखा होगा तो आक्रोश होगा, क्रांति के गीत उसे अच्छे लगने। किंज ने कहा खेतों में फसल लहराएगी, स्कूलों में बच्चे पढ़ेंगे, गिरजाघरों में प्रार्थनाएं होंगी, ये तब होंगी जब अर्थव्यवस्था ठीक होगी। यानी किंज कहता है अर्थव्यवस्था ठीक करो, बाकी सब कुछ ठीक हो जाएगा। किंज कहता है कि राष्ट्रों, सरकारों, राज्यों, दुनिया वालों, आर्थिक नीतियों पर बात करो, आर्थिक सिद्धांतों को बाजार के भरोसे मत छोड़ो। हर देश की सरकार बैठे अपने अपने देश के हिसाब से इकोनॉमिक पॉलिसी बनाए, और पूरी दुनिया ने असर किया, इसको स्वीकार किया। और जब सरकारों के स्तर पर आर्थिक निर्णय लिए जाएंगे, दुनिया के स्तर पर आर्थिक निर्णय लिए जाएंगे, समाज के व्यापक हित के लिए लिए जाएंगे, तो समष्टि अर्थशास्त्र का उद्भव हो जाएगा। यानी बात मुकम्मल ये निकल करके आई कि आर्थिक मंदी ने हर आपदा जैसे अवसर देती है, ठीक वैसे उन्नीस सौ उनतीस से 1934 के बीच की आर्थिक मंदी ने समष्टि अर्थशास्त्र के उद्भव की पृष्ठभूमि को तैयार कर दिया था और इसी पृष्ठभूमि पर कीन्स अपनी विचारधारा लेकर के आता है। जैसे विक्टर ह्यूगो कहते थे कि जिस सोच के धरातल पर उतरने का वक्त आ गया उसे रोका नहीं जा सकता है, ठीक उसी प्रकार हम कह सकते हैं कि आर्थिक मंदी ने एक नए आर्थिक प्रणाली के सोच को जन्म दे दिया था, उसके धरातल पर उतरने का वक्त आ गया था और वह सोच, वह प्रणाली थी समष्टि अर्थशास्त्र, समष्टि अर्थशास्त्र के सिद्धांत। तो इसी समष्टि अर्थशास्त्र और उसके सिद्धांतों का परिचय ncert के 12वीं के पहले चैप्टर में था, जिसे हमने बताया। और भी ढेर सारी उसमें बातें हैं, किस्से, कहानियां, तमाम चीजें वो आपके काम की चीजें नहीं है, जितना था उसको हमने निकाल करके लाया। इस 12वीं के ncert को हम पूरा मॉडिफाइड करके पढ़ाएंगे। ढेर सारी चीजें ncert में जो दी गई है छोड़ देंगे और ढेर सारी चीजें नई जोड़ देंगे। साथ साथ उसी ncert को अपने तरीके से प्रस्तुत करेंगे। गागर में सागर भरना है उसको न, उसको खोलेंगे, समझाएंगे, क्योंकि हम आपको इस ncert को ncert के नहीं UPSC के नज़रिए से पढ़ा रहे हैं। तो पहला चैप्टर जो परिचय का था आपने समझ गया। अब दूसरे चैप्टर में कुछ जीडीपी इत्यादि की हम बातें करेंगे, कल क्लास उसकी होगी, उसमें भी हम टॉपिक ncert के ही रहेंगे, उसको हम थोड़ा ncert से बाहर जाके थोड़ा कुछ चीज़ें ऐड करके, थोड़ा कुछ चीज़ें छोड़ करके एक मुकम्मल रूप से समझाएंगे ताकि आपकी एक मुकम्मल समझ बन जाए। तो मुझे उम्मीद है परिचय वाला क्लास आपको अच्छा लगेगा होगा, समझ में आया होगा। अगर अच्छा लगा, समझ में आया, कनेक्ट किए हो, खुशी हुई हो, कुछ नई चीज़ें जानने को मिली है, तो इंतज़ार रहेगा आपकी बातों का, आपके जवाबों का। तो बता दीजिएगा हमें। मिलते हैं सेकेंड चैप्टर में, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार, खुदा हाफिज़, वणक्कम।